आज तो वीडियो अपलोड नहीं हो पाया क्योंकि बहुत Drama हो गया। थोड़ा घूमने निकले थे, मैंने सोचा था रात तक Bhopal पहुंचेंगे, रास्ते रास्ते में Editting हो जाएगी। तो अब यहीं रुकने का प्लान बना। मैं और भैया गए गाड़ी के पास और गाड़ी के पास जाके डिक्की में देखा कि कुछ अजीब सा अटपटा सा दिख रहा था। फिर हमने देखा कि ये तो कांच फूटा हुआ है। <laughs> फिर पहले मेरे को लगा कि Laptop तो गया, फिर क्योंकि यूजुअली ये सब चोरी वोरी के लिए होता है, लेकिन फिर अंदर देखा तो ईंट पड़ी हुई थी और सामान भी सब वैसे का वैसा था, बस सब कांच में भिड़ा हुआ था। अब वहाँ पे छः सात लड़के लोग आग सेक रहे थे। तो हमने पूछा कि भाई देखा क्या, कुछ कुछ हुआ क्या? तो बोलते हैं कि नहीं, हमें तो नहीं पता, हमें लगा कि आप गाड़ी किसी ने ऐसी लाई होगी और यहाँ ला के ऐसे खड़ी कर दी, मतलब पहले से ड्राइव होके वैसे आई होगी। मैं कहा अच्छा ठीक है। तो बुआ आई मेरी और वो ऐसी <clears throat> कांच समेटने लगी, झाड़ू एक साइड, झाड़ू से एक साइड कर रही थी। अब ये वो कर ही रही थी, दो तीन मिनट में वो बंदा फिर आता है और बोलता है कि बड़ी चौड़ में और बड़ी ही अजीब सी रूड और अजीब सी बॉडी लैंग्वेज में बोलता है कि आ, ये साफ़ हो जाना चाहिए हमारी दुकान के सामने से, मेरे कस्टमर आते हैं और ये वो। भाई पहले तो आप समझो कि सामने वाले का कुछ वो हुआ है और मतलब ऑलरेडी कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं है कि कुछ कर नहीं रहे थे। नहीं, लेकिन उसको तो टांग अड़ानी थी। फिर अब एक बात से दूसरी बात से तीसरी बात, पता नहीं उसका टेम्पर भी ऐसा था, वो तो चालू हो गया कि आप जानते नहीं हो मैं कौन हूँ और पता नहीं क्या क्या और पता नहीं किस किस को तो बुला लिया। और हमारा तो एकदम प्लेन सिंपल था। असल में वो पिनक इसलिए गया था क्योंकि मैंने बोल दिया था कि अपन तो पत्थर से fingerprint का वो दे देंगे, Police में रिपोर्ट कर देते हैं। ये सुन के शायद वो पिनक गया होगा कि भाई मैंने ही तो किया है, उसने अंदर ही अंदर सोचा होगा। अब उसके बाद तो फिर एक एक ड्रामे पे दूसरा, अब उन्होंने अपने घर वालों को बुला लिया, पता नहीं कहाँ कहाँ के Contacts को बुला लिया और हमने तो Police को बुलाया हुआ था। उसके बाद कुछ नहीं, हम गए Police Thane में गए और Police भी एकदम रिस्पॉन्सिव थी। उन्होंने सब जो जो उनके साथ बैठे हुए थे वो बंदे के साथ उनको पकड़, वो बंदा तो फिर गायब ही हो गया Police के नाम पे, आया ही नहीं। और वहाँ से जो बाकी Suspect थे, मतलब आसपास उसके साथ बैठे थे, उनको भी Police Thane ले गए। तो हम लोग गए Police Thane और Police Thane में फिर मैं ले लूँगा,
सब ऊपर। भानु पानी लो। <laughs> मैं ला देती ना।
नहीं ले लूँगा।
ऊपर है ना?
फिर Police Thane में आ, हम बैठे रहे, उनको पूरा काफ़ी टाइम बैठे रहे।
हाँ काफ़ी टाइम तक।
अभी अभी बज रहा है रात का पौने तीन बज रहा है, पौने तीन बज रहा है एक नवंबर को।
हाँ पौने तीन।
बहुत देर बैठे रहे Police Thane में ही और लिखवाया है कुछ कुछ। अब देखते हैं, वो बंदा तो गायब है और उस बंदे का History जान रहे थे Police वालों से, वो इतना फेमस है, उसने अभी पंद्रह बीस दिन पहले ये बुआ बहुत डट के एकदम सामना किया उन्होंने <laughs> मोहल्ले वालों का, चढ़ गए थे क्योंकि वो तो पता नहीं ऐसे चढ़ रहे थे जैसे पता नहीं क्या एकदम। आ, मेरी बहन है उसने तो वो वीडियो बना रही थी तो फ़ोन पे झपट्टा मार रहे थे उसको और पता नहीं क्या, वो तो फ़ोन हाथ में आ जाता उनके तो उठा के फेंक दिया होता उन्होंने, सत्यानाश कर दिया होता। एनीवेज हाँ, Police station में वही रुके रहे काफ़ी देर तक उस बंदे के लिए। उस बंदे का तो कुछ अता पता नहीं और उसका History पता चला हमें तो उसने अभी कुछ दिन पहले किसी के घर में घुस के मारा पीटी करी थी और उसके पहले भी उसके कुछ वाइफ के साथ भी कुछ कुछ नाटक हैं क्या मतलब बीवी ने भी कंप्लेन वम्प्लेन कर दी थी तो बीवी को भगा दिया और ऐसा कुछ कुछ है।
हाँ।
तो अब घर वाले तो उसको सपोर्ट कर रहे हैं उसके।
स्पेशली मम्मी उसकी।
हम्म।
मम्मी को जैसे ही पता लगा कि Police आने वाली है उसकी मम्मी ने उसको वहाँ से भगा दिया।
ऐसे गायब किया जैसे पता नहीं क्या, वरना उसके पहले तो वो इतना चौड़ में घूम रहा था उसके Contacts के लिए और बाकी चीज़ों के लिए कि क्या बताऊँ। ठीक है, अब वो तो हो गया, पर क्या एक्सपीरियंस था। मतलब हम तो बस डिनर करने के लिए रुके थे, हम शायद निकल जाते या रुक भी रहे होते यहाँ पे तो हम बस एक डेढ़ घंटा हुआ होगा गाड़ी को लगाए हुए, और मेन रोड पे गाड़ी थी, ऐसा नहीं था कि कहीं कोने कपाटे पे लगाई हुई है, और भी गाड़ियाँ थी वहाँ पे। असल में उसको गुस्सा इस बात का यह होगी कि उसकी बंद दुकान के सामने भी गाड़ी खड़ी की, तो उनको ऐसा लग रहा था कि वो उनकी जगह है। उनने वो हमें बोला भी आपने ऐसे कैसे गाड़ी खड़ी कर दी दुकान के सामने, भाई तुम्हारी दुकान बंद है, रात का समय है, हम आए हैं एक घंटे के लिए, तो हमने लगा दी। किसको पता था कि इतना नाटक हो जाएगा। और उसके बाद एक अड़चन तो मेन तो वो एक बड़ा चैलेंज ये था कि अब वो डिक्की तो बंद होती है लेकिन डिक्की के अंदर का लाइट चालू रह रहा है, डिक्की के अंदर का लाइट अब रात भर चालू रहेगा तो वो बैटरी डाउन कर देगा, फिर सुबह निकल नहीं पाएंगे, फिर उसको ठीक कराओ, फिर वो करो, फिर अभी कुछ इन्होंने उसको ढपा ढप करके कुछ करके लाइट बंद किया है, तो अभी बंद है और उस पर फिर अभी बोरी जैसा वो डाल दिया गाड़ी पे।
बोझ रख रहा है।
अब निकलेंगे सुबह आराम से। अभी और फूफा जी तो अभी Police Thane में ही है कि कुछ कॉम्प्रोमाइज़ वगैरह हो जाए या कुछ हो जाए, क्यों अगर नहीं होगा तो फिर वही है, FIR ही है एक ऑप्शन। पर रात तो एक तरह से Police Thane में ही बीती, ठंड में, चड्डे पे। मेरे तो पैर ठंडे हो गए।
जो कि जो कि कभी सोचा नहीं था।
सोचा नहीं था कभी मैंने, बिल्कुल सोचा नहीं था। ठीक है, बताते हैं आपको वीडियो में।